Zero Hero करने के लिए टाइम डिफरेंस यहाँ पर समझना आपको काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। उसको भी सिस्टमेटिक तरीके से करोगे तभी आप मार्केट में सक्सेसफुल हो पाओगे। तो मैंने आपको क्वांटिटी बता दी कि आपको कितनी क्वांटिटी पे यहाँ पे काम करना, कि यहाँ से अपने को किसी भी साइड में ऊपर या नीचे को एक बड़ा ब्लास्ट देखने को मिल सकता है। उस गामा ब्लास्ट या उस ब्लास्ट को पकड़ने के लिए। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों आज का वीडियो उन लोगों के लिए जो लोग मार्केट में आते हैं, जीरो हीरो करते हैं और अपना कैपिटल जीरो करके चले जाते हैं। लेकिन आप सभी से अगर मैं क्वेश्चन करूं कि भाई आप सभी लोगों के पास एक हैंडसम अमाउंट क्या होता है जब आप मार्केट में ट्रेड करने के लिए आते हो, एक्सपायरीज में ट्रेड करने के लिए आते हो, तो मोस्ट कॉमन आंसर रहेगा 5000 या 10,000। ठीक है, तो चलो मैं बेसिक अमाउंट ले लेता हूँ कि 5000 का आपके पास कैपिटल है। अब मैं आज की वीडियो में यही डिस्कस करने वाला हूँ, यही आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ कि किस तरीके से 5000 का कैपिटल यूज करके आपने Stock Market के अंदर या Options Trading के अंदर जीरो हीरो करना है या जीरो हीरो आप प्लान कर सकते हैं। आज तक आप जिस तरीके से ट्रेड करते थे, जिस तरीके से जीरो हीरो को सोचते थे, I am sure इस वीडियो को देखने के बाद आपको नजरिया बदल जाएगा। और अगर आप ये प्रोसेस फॉलो करते हैं तो सिर्फ 5000 के कैपिटल से आप जीरो हीरो में भी पार्टिसिपेशन कर पाओगे और लॉन्ग टर्म में Stock Market और एफ एन ओ ट्रेडिंग को सीख भी पाओगे। तो पूरा वीडियो को एंड तक देखो और आपको आज की वीडियो से समझने को और सीखने को मिल जाएगा कि किस तरीके से हमको एक्सपायरीज के अंदर जीरो हीरो ट्रेड को प्लान करना पड़ता है, क्या हमको माइंडसेट रखना पड़ता है, क्या प्रोसीजर होता है। अगर आप इस प्रोसीजर को फॉलो करते हो तो आने वाले टाइम में आप मार्केट को सीखोगे और आने वाले टाइम में आप एक्सपायरीज में ट्रेड करने की जो आपकी कैपेबिलिटी है उसको आप मास्टर भी करने लग जाओगे। तो पूरा वीडियो को एंड तक देखो और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल नोटिफिकेशन दबा दो, बाकी प्यारा सा कमेंट तो आप कर ही देते हो और वीडियो को शेयर जरूर कर दो जो मार्केट में आते हैं, कम कैपिटल लेके आते हैं और मार्केट में जीरो हीरो के मकसद से आते हैं, ताकि उनको इस वीडियो से हेल्प मिल जाए। और आपका एक शेयर एक लाइक मेरे को भी मोटिवेट करेगा कि मैं टाइम टू टाइम आपके लिए ऐसी लर्निंग वीडियोस लेके आऊँ, क्योंकि सीखना जरूरी है, बिना सीखे मार्केट में कोई टिक नहीं सकता। चलिए बिना आपका वक्त गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इस बात का जरूर ध्यान दें कि मैं आपको किसी तरीके से इन्फ्लुएंस करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ कि आप मार्केट में आओ जीरो हीरो करो। मैं सिर्फ ये आपको गाइड करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप मार्केट में आते हो और अपना कैपिटल पैसा अगर मार्केट में लगाते हो तो उसको सीख के लगाओ, तरीके से लगाओ, सिस्टमेटिक तरीके से लगाओ, प्रोसीजर फॉलो करके लगाओ, तो आपका जो जीरो हीरो है वो एक सिस्टमेटिक ट्रेड हो जाएगा, ना कि वो गैम्बलिंग होगा। अगर आप तक अभी तक आप गैम्बलिंग कर रहे थे तो इस वीडियो को आप जब एंड तक देखोगे तो आपको आपका गैम्बलिंग माइंडसेट भी चेंज हो जाएगा और आपको एक सिस्टमेटिक प्रोसेस भी पता चल जाएगा कि जीरो हीरो किस तरीके से प्लान किया जाता है। बाकी डायरेक्ट स्क्रीन पे चलते हैं और स्टार्ट करते हैं पॉइंट वाइज कि किस किस तरीके से हमको मार्केट में अपने जीरो हीरो ट्रेड को प्लान करना है with 5000 capital. Okay guys, let's start with my first point. वो ये है कि आपको जब मार्केट में आप आ रहे हो तो आपको सिर्फ दो एक्सपायरीज पे ही फोकस रखना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब मैं मार्केट में ट्रेड करता था 2020-21 में, तो मेरे को मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, है ना, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday market में ट्रेड करता तो मेरे को सिर्फ एक दिन का वेट रहता था जब मैं एक्सपायरीज को ट्रेड कर पाता था, और वो रहती थी आपकी जो एक्सपायरी वो रहती थी सिर्फ Nifty और BankNifty के अंदर। मीन्स आप ये देखो कि इतने दिन मैं अपने कैपिटल को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, इत-, इतना दिन मेरा जो कैपिटल है, है ना, वो सेव रह रहा है मार्केट में। मीन्स कहीं ना कहीं मैं उसको जीरो हीरो के लिए यूज़ नहीं कर रहा हूँ। जीरो हीरो का मतलब यही होता है जब आप किसी कैपिटल को या तो उस कै-, उतना ही वो कैपिटल आप यूज़ कर रहे हो, इट मीन्स या तो आपको जीरो होना है या आपको two X, three X, four X, five X तक का रिटर्न उसने देना है। अगर मुझे सु-, खुद सोचो कि अगर मुझे रोज़ एक्सपायरी करने का मौका मिले और रोज़ रोज़ मैं मार्केट में अपना कैपिटल लेके आ जाऊँ, जीरो हीरो करने की प्लानिंग कर लूँ, क्या होने वाला है उससे कुल मिला के मेरा जो कैपिटल है, मेरा जो Demat Account है, उसमें फंड है, उस पर ही डेंट पड़ने वाला है, क्योंकि मैं अभी मार्केट में नया हूँ। तो इसीलिए आपको जो एक्सपायरी ट्रेड करनी है वो सिर्फ दो एक्सपायरी ट्रेड करनी है और उससे ज़्यादा एक्सपायरीज के अंदर आपको फोकस नहीं करना है, क्योंकि अभी के टाइम पे अगर आप देखोगे तो आपको डेली एक्सपायरीज ट्रेड करने को मिल रही है। और उन एक्सपायरीज की वजह से प्रॉब्लम क्या हो रही है कि जब हम Nifty और BankNifty की एक्सपायरी को ट्रेड करते हैं, वो वहाँ पर तक तो ठीक है, उसमें काफ़ी अच्छा वॉल्यूम है, मैक्सिमम पार्टिसिपेशन उसी में ही है, लेकिन जब हम अदर एक्सपायरीज पर अपना ध्यान रखने लग, लग जाते हैं, जैसे हमको मंडे को मिल रहा है, ट्यूसडे को मिल जा रहा है, फ्राइडे को मिल जा रहा है और चार और नए इंडेक्स आ रहे हैं, तो उनमें क्या हुआ है, आपका जो वॉल्यूम है, है ना, वॉल्यूम हो गया और लिक्विडिटी हो गया, वो थोड़ा सा कम है। मीन्स वो वॉल्यूम और लिक्विडिटी का जो डाउनफॉल अभी आया हुआ है मार्केट में एक्सपायरीज के अंदर, वो सिर्फ इसकी वजह से आ गया क्योंकि हमारी एक्सपायरीज बढ़ गई हैं। तो लोग एक्सपायरी स्पेसिफिक भी हो गए काफ़ी ज़्यादा, है ना। जैसे किसी को मंडे को ही एक्सपायरी ट्रेड करनी है, कोई ट्यूसडे को फिर Nifty में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो जाता है, कोई Nifty में ज़्यादा इंटरेस्टेड हो जाता है, कोई सेंसेक्स में इंटरेस्टेड हो रहा है। एक्सपायरी में लोगों ने अपने थोड़ा सा एक्सपायरी स्पेसिफिक भी हो गए और एक जो वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा रहता था थर्सडे के दिन Nifty BankNifty में, वो सारा भी कम हो चुका है। तो इसलिए मार्केट में मैनिपुलेशन इससे बढ़ जाता है। और जहाँ पर मैनिपुलेशन आप एक तो कम कैपिटल लेके आए हो, दूसरा आप सिस्टम पे स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड कर रहे हो, और तीसरा आपको पता है मार्केट में आपका जो डाटा शेयर होता है, बहुत सारी चीज़ें हैं कि क्योंकि हम स्मॉल कैपिटल वाले हैं, हम कुछ कर नहीं सकते, लेकिन जो बड़ा कैपिटल वाला है, जो आपका ब्रोकर ही है, वही सबसे बड़ा ऑपरेटर होता है, तो वो क्या कर सकता है, उसकी बेसिस पर आपकी स्टॉप लॉस हंटिंग हो जाती है, आप ट्रैप हो जाते हो। आपको एक कैंडल में मैनिपुलेशन फ्रिक ट्रेड्स में आपने जहाँ पे स्टॉप लॉस लगाया है वो स्टॉप लॉस किसी काम पर नहीं रहता, आपका कैपिटल पूरा वाइप आउट हो जाता है। तो इस खतरे से बचने के लिए आपको पहली चीज़ जो फॉलो करनी है वो ये है कि आपको सिर्फ और सिर्फ दो एक्सपायरीज को ही चूज़ करना है। आइदर अब वो कौन कौन सी एक्सपायरी है उसको मैं इन डिटेल आगे वीडियो में बताऊंगा। टॉपिक में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं ट्रेड क्वांटिटी। बेसिकली आप यहाँ पे जो ट्रेड कर रहे हो वो कर रहे हो 5000 के कैपिटल से। अब मैं यहाँ पे क्वांटिटी स्पेसिफिक आपको नहीं बताऊंगा, इसका रीज़न ये है कि जब आप मार्केट में ट्रेड कर रहे हो, मेरे व्यूअर्स हैं, मीन्स काफ़ी सारे व्यूअर्स हैं, अब हर किसी का रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी अलग है। फॉर एग्जांपल किसी का जो ओवरऑल कैपिटल है 5 लाख का होगा, किसी का जो टोटल कैपिटल है, जो टोटल कैपिटल बोल लो या वो उसका हो सकता है 20,000, 25,000, 30,000, तो वो 5,000 यूज़ कर रहा है। लेकिन किसी का जो ओवरऑल कैपिटल है 5 लाख, वो 5,000 यूज़ कर रहा है। तो किसके लिए बेटर रहेगा यहाँ? जो ऑब्वियसली जो 5 लाख का कैपिटल लेके बैठा है वो 5,000 से अगर यहाँ पे जीरो जीरो करने की प्लानिंग कर रहा है, जीरो में 5,000 रुपये का कैपिटल डाल रहा है, तो उसके लिए कोई बड़ा अमाउंट नहीं है, मीन्स उसके लिए इतना हैवी उसको इससे डेंट नहीं पड़ने वाला है।
हैं, और वो ट्रेड को लेके बैठेगा भी, होल्ड भी करेगा और हो सकता है उस ट्रेड में उसको सक्सेस भी मिल जाए, मतलब मैक्सिमम ट्रेड्स में वो सक्सेसफुल रहे, दस में से आपको उसकी उसकी विन रेट ज़्यादा बढ़ जाए, क्योंकि उसका जो माइंडसेट रहेगा ना काम रहेगा। लेकिन वहीं आपका अगर टोटल कैपिटल दस पंद्रह बीस तीस हज़ार रुपये और वहाँ पर पाँच हज़ार रुपये का कैपिटल लेके क्या प्लानिंग करो कि ज़ीरो हीरो करूँ, तो वहाँ पे आपको कभी भी फुल क्वांटिटी नहीं डालनी है। ये जो है फाइव लाख वाला कैपिटल, ये फुल क्वांटिटी डाल के ज़ीरो हीरो की ट्रेडिंग की प्लानिंग कर सकता है, बट लेकिन जिसके पास कैपिटल ही कम है तो वो फाइव थाउजेंड डाल के कैसे करेगा, आप समझ रहे हो। तो अगर वो फाइव थाउजेंड डाल के ज़ीरो हीरो करने की प्लानिंग कर रहा है, इट मीन्स अगर मैं उसको ऐसा बोलूँगा तो मैं उसको गाइड नहीं कर रहा हूँ, मैं उसको मेंटोर नहीं कर रहा, मैं उसको समझा नहीं रहा हूँ, मैं उसको धकेल रहा हूँ इस Stock Market में Options Trading के कुएं में कि भाई तू पाँच हज़ार लेके आ, Options Trading कर और रोज़ पाँच हज़ार रुपये कमा, ज़ीरो हीरो कर ले, है ना। इस तरीके की गाइडेंस दे रहा हूँ। लेकिन मैं ऐसा आपको गाइड बिल्कुल नहीं करूँगा। मैं आपको एक चीज़ बताऊँगा कि फाइव थाउजेंड का कैपिटल आपको ज़ीरो हीरो प्लान करना है। आपको जो आपका जो लॉट साइज या क्वांटिटी होना चाहिए ना, या तो आप एक लॉट में काम करो, ठीक है, दो लॉट में करो, depend on the premium size कि आपका प्रीमियम साइज क्या है। मीन्स आपका जो फाइव थाउजेंड का कैपिटल है, आप जीरो, जिसको ज़ीरो हीरो करने के लिए प्लानिंग कर रहे हो, अगर चाहे एक लॉट, दो लॉट, तीन लॉट में काम कर रहे हो, ठीक है, premium size premium different depend होता है, लॉट में भी आपका जो पैसा खर्च हो रहा है, लग रहा है, वो आपको पता चल जाता है बेस्ड ऑन द वेरी, मतलब वेरी करता है प्रीमियम के प्राइस पे। लेकिन यहाँ पर अब मैं आपको कैपिटल बता देता हूँ कितना कैपिटल आपको यूटिलाइज करना पड़ेगा एज ए ज़ीरो हीरो। आपके पास फाइव थाउजेंड का कैपिटल है, आपका मैक्स यूटिलाइजेशन फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। मीन्स अगर आप ज़ीरो हीरो करने की प्लानिंग कर रहे हो तो आपका जो मैक्स यूटिलाइजेशन होना चाहिए फिफ्टी परसेंट, मीन्स टू पॉइंट फाइव के, मतलब ढाई हज़ार के ऊपर का कैपिटल आप ज़ीरो हीरो में प्लान नहीं करोगे। मीन्स आप ज़ीरो हीरो ऑलरेडी कर रहे हो, पाँच हज़ार लेके आए हो, लेकिन एक ट्रेड में फिफ्टी परसेंट से ऊपर का कैपिटल नहीं डाल। हो सकता है उसको आपको दूसरी अपॉर्चुनिटी मिल जाए, दूसरे दिन अपॉर्चुनिटी मिल जाए, बट एक कैपिटल में एक ट्रेड के अंदर एक दिन ज़ीरो हीरो करने की प्लानिंग में अगर आपने फाइव थाउजेंड का कैपिटल लेके आ रहे हो, पूरा फंड कभी भी यूटिलाइज मत करो, आप फिफ्टी परसेंट डालो, क्योंकि आप ज़ीरो हीरो करने की प्लानिंग ही करो। मीन्स आप ये देख रहे हो कि जो कैपिटल है वो या तो मेरा ज़ीरो ही होगा या मेरा हीरो होगा, तो क्यों आप वो फाइव थाउजेंड को एक ही बार में यूटिलाइज करोगे? आप उसको दो या तीन पार्ट में डिवाइड कर दो ना, क्योंकि आप ज़ीरो हीरो पकड़ने की प्लानिंग कर रहे हो, उसको भी सिस्टमेटिक तरीके से करोगे तभी आप मार्केट में सक्सेसफुल हो पाओगे। तो मैंने आपको क्वांटिटी बता दी कि आपको कितनी क्वांटिटी पे यहाँ पे काम करना है। अब बात करते हैं यहाँ पे टाइमिंग की, क्योंकि ये वीडियो जो है ये बिगिनर्स के लिए, तो टाइमिंग आपको समझना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टाइमिंग में आपको यहाँ पर दो टाइमिंग में आपको डिवाइड करना पड़ेगा, मार्केट के जो सेशन है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा। पहला आता है नाइन थर्टी टू इलेवन थर्टी, सेकंड जो आपका आता है वो होता है ट्वेल्व थर्टी थ्री या टू फिफ्टी फाइव भी कह सकते हो, थ्री पी एम। उसके बाद जो थ्री पी एम के बाद जो ट्रेड करते हैं, थ्री पी एम मूव को कैप्चर करने की कोशिश करते हैं, उसके बाद जो ट्रेड करते हैं मोस्ट प्रोबेबली वो अनप्रिडिक्टेबल होता है। आपको नहीं पता वो एक कैंडल कहाँ जाएगी, ऊपर जाएगी, नीचे आएगी, कैसी आएगी। बहुत रेयर केसेस में थ्री पी एम के बाद आपको मूव देखने को मिलते हैं, बहुत रेयरली देखने को मिलते हैं। लेकिन मैक्सिमम ऑफ द मूव्स होता है, मैक्सिमम वॉलेटिलिटी जो होती है, प्रीमियम्स का जो फटने का जो टाइम होता है, मतलब मैक्सिमम ऑन एन एवरेज मैं आपको बताऊँ नौ तीस से ग्यारह तीस के अंदर फर्स्ट आपका मोमेंटम आता है, जब मार्केट में रिटेल पार्टिसिपेशन फ्रेश लोग मार्केट में ट्रेड पंचअप करते हैं।
और बारह तीस के बाद, बारह तीस से लेकर थ्री पी एम के बीच में आपका इंस्टीट्यूशनल बाइंग आती है, जो आपका मेन मार्केट को जो क्लोज करवाते हैं, जो बड़े प्लेयर्स हैं, ऑपरेटर्स हैं, जहाँ पर वो मार्केट को क्लोज करवाना चाहते हैं वहीं लेके जाते हैं मार्केट को। तो उनका पार्टिसिपेशन सेकंड हाफ में काफ़ी ज़्यादा रहता है, मैक्सिमम ऑफ द टाइम रहता है। तो आपका जो टाइम ड्यूरेशन टाइम है जिस वक्त आपको ये इन ट्रेड्स की प्लानिंग करनी है, ये नाइन थर्टी टू इलेवन थर्टी, उसके बाद आप बीच साइडवेज जोन में कभी नहीं करोगे, क्योंकि बीच साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह के बीच में मोस्ट प्रोबेबली साइडवेज ही रहता है, बैठे रहते हैं, सब बोर हो जाते हैं मार्केट में। उसके बाद बारह तीस से तीन बजे के जो तीन बजे का जो टाइम है, इसी के बीच में ही आपको सेकंड हाफ की जीरो हीरो की प्लानिंग करनी है। अगर आप दो जीरो हीरो ट्रेड्स प्लान कर रहे हो किसी एक्सपायरी के अंदर, या तो एक आप फर्स्ट हाफ में करोगे, एक सेकंड हाफ में करोगे। ओके, अब मैं यहाँ पे आपको साथ जो डिस्कस करने वाला हूँ वो ये है कि यहाँ पर जो टाइम डिफरेंस मैंने आपको बताया, ये बहुत इंपॉर्टेंट, आपको मैं ये चीज़ समझा देता हूँ। जो टाइमिंग होती है, इन टाइमिंग के बीच का डिफरेंस क्या है, क्यों यहाँ पर मैंने इन दो टाइमिंग को रखा हुआ है, first half and second half, इनका पीछे का रीजन एंड लॉजिक क्या है। जीरो हीरो करने के लिए टाइम डिफरेंस यहाँ पर समझना आपको काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। अब मैं दोनों टाइम को एक बार आपको एक विद एग्जांपल समझा देता हूँ कि क्या होता है एग्जैक्टली मार्केट में, किस तरीके के मूवमेंट आते हैं, किस तरीके के आपको मूव्स देखने को मिलते हैं। देखो, एक्सपायरीज होती है, रोज होती है, लेकिन मैं स्पेसिफिक आपको दो एक्सपायरी मैंने आपको बोला है काम करना है। तो क्या होता है, जब आप मार्केट ओपन हो रहा है किसी एक पॉइंट पे, किसी एक पॉइंट पर ओपन होने के बाद मार्केट में स्टार्टिंग के जो आवर्स होते हैं उसमें ऊपर नीचे की वॉलेटिलिटी अपने को देखने को मिलती है। लेकिन समहाउ ऊपर नीचे स्पाइक में आपने देखा होगा कि एंड ऑफ द डे जो अपना प्रीमियम होता है वो मेल्ट हो जाता है, प्रीमियम में थीटा डीके लग जाता है क्योंकि एक्सपायरी। अब इस चीज़ को समझो, जो नौ तीस से लेकर ग्यारह तीस का जो टाइम है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो टाइम ड्यूरेशन है, और बारह तीस से लेकर तीन तीस का जो टाइम ड्यूरेशन है, है ना, ये दो टाइम ड्यूरेशन है। अब आप देखो आप क्या कर रहे हो, आपका जो मेन प्लान है यहाँ पे जीरो हीरो करने का, मीन्स आपको यहाँ पे जीरो हीरो करना है, तो आपको जो ये टाइम ड्यूरेशन है ये वाला और ये वाला, अब ये मैटर किस लिए करता है, क्यों मैटर करता है? देखो, अगर आप फर्स्ट हाफ में ट्रेड करते हो, जैसे आपने मेरे को देखा होगा मैं स्कैल्पिंग करता हूँ, तो मेरे को फर्स्ट हाफ के अंदर क्विक एंट्री एग्जिट में मुझे अच्छा खासा वॉल्यूम भी मिलता है, क्विक एंट्री एग्जिट में मेरे को ईजी रहता है, लिक्विडिटी रहती है और ऊपर नीचे के मूवमेंट मिल जाते हैं, तो मैं यहाँ पर नीचे का भी ट्रेड बना सकता हूँ, यहाँ पर ऊपर का भी ट्रेड बना सकता हूँ, मैं स्कैल्पिंग करके निकल जाता हूँ। फर्स्ट हाफ में अगर आपको क्विक एंट्री एग्जिट करने वाला आप चाह रहे हो कि आपको फर्स्ट हाफ में कोई रेंज में आपको मिल रही है, सपोज किसी रेंज में मार्केट रुका, ओपनिंग रेंज में रुका और उसके बाद ब्रेकआउट देगी, आपको जीरो जीरो करने की अपॉर्चुनिटी मिल रही है, देन आप उसमें ट्रेड ले रहे हो, वेल एंड गुड, आपको अपॉर्चुनिटी मिल गई, आपने ट्रेड लिया, ठीक है। रिमेंबर, फर्स्ट हाफ में अगर आप ट्रेड कर रहे हो, एक चीज़ डिफरेंस ये रहता है कि प्रीमियम को at the end of the day maximum of the days में एक चीज़ देखोगे कि premium at the end of the day zero हो जाता है, चाहे वो सौ रुपये का हो, पचास रुपये का हो, यहाँ पर पचास पे होगा, यहाँ पर आके at the end of the day most probably zero हो जाते हैं। और इसी के बीच में हमें जीरो हीरो के स्पाइक मिलते हैं।
ओके, तो फर्स्ट हाफ में क्या होता है कि जब हम ट्रेड करते हैं तो हमको ऊपर नीचे के फ्लक्चुएशन मिलते हैं, लेकिन फर्स्ट हाफ में अगर आपने कोई जीरो हीरो ट्रेड पकड़ लिया, आपको अगर विद इन नेक्स्ट पाँच दस पंद्रह मिनट के अंदर आपको अगर उसमें स्पाइक नहीं मिलता है, आपका जीरो हीरो का जो प्रीमियम है अगर दस बीस रुपये पर आपने कोई प्रीमियम पकड़ा हुआ है, अगर आपको मिल जाता है और बीस का तीस चालीस पचास या साठ ऐसा तरीके के मूवमेंट नहीं देता, it means you have to exit that trade. क्यों? क्योंकि वो आप उस आप पहली तो चीज़ आप जीरो हीरो की प्लानिंग कर रहे हो और फर्स्ट हाफ में मोस्ट प्रोबेबिलिटी ये होती है कि जब आपका प्रीमियम अगर मूव नहीं किया तो वो आपका मेल्ट होने लग जाएगा, जो आपका जीरो हीरो का जो ट्रेड है उसने जीरो ही होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आप फर्स्ट हाफ में ट्रेड लेने के बाद अगर आपका ट्रेड में स्पाइक मोमेंटम नहीं आता है, अगर आप क्विक एंट्री एग्जिट वाले ट्रेडर हो तो आपको जीरो हीरो फर्स्ट हाफ में करने की जरूरत नहीं है, आप इजीली वहाँ पर अच्छे खासे अपने ट्रेड्स जो नॉर्मल ट्रेड्स है सिस्टमेटिक ट्रेड को फॉलो करो। अदरवाइज जीरो हीरो कोई भी ट्रेड अगर आपने फर्स्ट हाफ में पकड़ा है, अगर आपका ट्रेड में प्रीमियम मूव नहीं करता है, वहीं निकल जाता, तो उसके अंदर जो जिस तरीके का हल्का सा स्पाइक ऊपर को आया, आपने यहाँ पे एंट्री कर दी जीरो हीरो के लिए, नीचे आ गया प्रीमियम आपका मेल्ट करके आपको निकाल देगा मार्केट से। बात करते हैं सेकंड हाफ की। सेकंड हाफ में मैं आपको एक सेटअप बताता हूँ कि इस तरीके से आप काम कर सकते हो। फर्स्ट हाफ में देखो, जो स्टेबल ट्रेडर हैं, जो सिस्टमेटिक ट्रेडर है, उनके लिए रहता है। मेन जो गेम होता है ना वो जीरो हीरो का सेकंड हाफ के अंदर ही होता है। सेकंड हाफ में क्या होता है, मार्केट ओपन होने के बाद अगर आप देखोगे, जैसे मैंने आपको एक तरीका बताया था, मार्केट ओपन होने के बाद ऊपर नीचे का फ्लक्चुएशन इसने दिया, फिर सेकंड हाफ में जो प्रीमियम है वो इस तरीके से मेल्ट होने लग जाते हैं। ये टाइम होता है, ये मेल्टिंग टाइम होता है जब मार्केट के अंदर, जब जैसे मार्केट आपने देखा होगा मॉर्निंग में फ्लक्चुएशन ऊपर नीचे दिया, उसके बीच में पूरा साइडवेज था और ऑलमोस्ट आप ये देखोगे कि जब मैक्सिमम टू पी एम तक अगर साइडवेज रहता है, अ, ग्यारह बजे से लेकर इलेवन से लेकर टू पी एम के बीच में अगर मोस्ट प्रोबेबली मार्केट साइडवेज रहता है, तो उसके बाद उसके फटने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। मीन्स उसके जो प्रीमियम है वो दोनों साइड के मेल्ट करता है, सी ई और पी ई दोनों के प्रीमियम्स को मेल्ट करेगा, दोनों प्रीमियम को तोड़ देगा, वहाँ पर सेलर पैसा बनाएगा। फिर एक टाइम आएगा जहाँ पर सेलर्स के जो पोजीशंस होंगी, जो नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस के आसपास उनकी पोजीशन बनी होंगी, वहाँ पे सबसे ज़्यादा आपकी प्रोबेबिलिटी बन जाती है कि किसी एक साइड में मार्केट एक अच्छा खासा मोमेंटम दे दे। अगर आपने मार्केट में कोई एनालिसिस किया या मार्केट किसी एक इंपॉर्टेंट जोन पे रेंज बना रहा हूँ, तो सेकंड हाफ बेस्ट होता है आपके जीरो हीरो के लिए। और यहाँ पे आप एक, अ, टर्म मैं आपको बताता हूँ जिसको बोलते हैं लॉन्ग स्ट्रेडल। लॉन्ग स्ट्रेडल नाम बेसिकली वैसे, अ, यूज़ मतलब मोस्ट प्रॉब्ली ज़्यादा नहीं किया जाता है यूज़, लेकिन इसको तब यूज़ किया जाता है जब मार्केट में कोई एक इंपॉर्टेंट लेवल हो, काफ़ी टाइम से मार्केट एक जोन हो और उस इंपॉर्टेंट लेवल पर काफ़ी टाइम से मार्केट एक साइडवेज जोन में हो और उस साइडवेज जोन में दोनों साइड जोन पे जब मार्केट था तो कॉल और पुट के दोनों के प्रीमियम ऑलमोस्ट मेल्ट हो चुके हो, मैं मतलब पूरे के पूरे प्रीमियम गिर चुके हो और उस समय पर आपको सपोज किया दस रुपये के प्रीमियम मिल रहे हो, टेन टेन रुपये की सीई टेन रुपये की पी अगर आपने बाई करके रख ली है इस एक्सपेक्टेशन में कि यहाँ से अपने को किसी भी साइड में ऊपर या नीचे को एक बड़ा ब्लास्ट देखने को मिल सकता है, उस गामा ब्लास्ट या उस ब्लास्ट को पकड़ने के लिए आप एक लॉन्ग स्ट्रेडल बनाते हो उस जगह पे, तो ये एक बहुत परफेक्ट सेटअप कभी-कभी मतलब आप रेगुलर यूज़ नहीं कर सकते, रेगुलर आपको एक एनालिसिस पर काम करना पड़ेगा, लेकिन मैं कंडीशन मैंने आपको बताई कि इस कंडीशन में आपको देखने को मिलता है। मोस्ट प्रॉब्ली डेढ़ दो, दो बजे के आसपास ऐसे एक ब्लास्ट आपको देखने को मिलता है, दो तीस पर भी देखने को मिलता है, दो बीस के बाद भी देखने को मिलता है। लेकिन उसकी कंडीशन ये है कि किसी एक इंपॉर्टेंट जोन पर होना चाहिए, दोनों साइड के प्रीमियम मेल्ट हो जाने चाहिए और एक इंपॉर्टेंट, अ, मतलब, अ, एक साइडवेज उस इंपॉर्टेंट जोन पर मार्केट साइडवेज रहना चाहिए और उस दिन एक्सपायरी होनी चाहिए। ये आपको मैंने प्रॉपर कंडीशन बता दी है। बाकी अगर आप जीरो हीरो की प्लानिंग करते हो फाइव थाउजेंड के कैपिटल से, सेकेंड हाफ में आपकी ज़्यादातर रहेगा। कंडीशन मैंने आपको बता दी। फर्स्ट हाफ में आप दोनों साइड में वॉलेटिलिटी में पिट जाओगे। फर्स्ट हाफ में अगर आपने ट्रेड लिया, ट्रेड करने के बाद वो परफॉर्म नहीं किया, आपको तुरंत एग्जिट कर जाना, क्योंकि उसके प्रीमियम ऐसे ही मेल्ट हो जाएंगे और आप ट्रेड लेके बैठे रहोगे और आपको कुछ ज़्यादा बेनिफिट होना नहीं है। लेकिन ऑलरेडी जब प्रीमियम मेल्ट हो जाता है, आप उस मेल्टेड प्रीमियम को पकड़ के जीरो हीरो करने की प्लानिंग करते हो, तो वहाँ पर आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है और आप उस पर अपनी प्रॉपर एनालिसिस यूज़ करते हो, प्रॉपर मार्केट की प्रेडिक्शन को यूज़ करते हो कि किस तरीके से मार्केट यहाँ से परफॉर्म कर सकता है, और उसके बेसिस पर सेकंड हाफ आप कोई भी जीरो हीरो प्लान करते हो तो वहाँ पे आपके जीरो हीरो में पैसे बनाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती है। और इस प्रोसेस के थ्रू आप समहाउ मार्केट में मार्केट के बिहेवियर को भी समझोगे, मार्केट के स्ट्रक्चर को भी समझोगे, मार्केट में पेशेंस भी बिल्डअप करोगे और मार्केट में जीरो हीरो में पैसा भी आप बना सकते हो। Next and most important point आता है कि आप अगर जीरो हीरो कर रहे हो, यहाँ पर रिस्क मैनेजमेंट। देखो, मैं अगर यहाँ पर आपको कुछ कैलकुलेशन दे दूं कि यार आपको इतना ही रिस्क लेना है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि अगर आपके आपका जो अकाउंट साइज है फाइव फाइव थाउजेंड आप यूज़ कर रहे हो, किसी के लिए फाइव थाउजेंड उसके ओवरऑल कैपिटल का वन परसेंट भी नहीं होगा, किसी के लिए फाइव थाउजेंड उसके ओवरऑल कैपिटल का ट्वेंटी थर्टी परसेंट हो सकता है। तो जिसके लिए उसके ओवरऑल कैपिटल का फाइव थाउजेंड काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा चंक है, उसको वहाँ पर बहुत कम कैपिटल यूज़ करना है। जिसके लिए ओवरऑल कैपिटल का फाइव थाउजेंड जो अमाउंट है बहुत कम है कैपिटल, मतलब बहुत छोटा सा परसेंटेज है वन परसेंट, तो वो पूरा यूज़ करता है। अब हम बात ही जब जीरो हीरो की कर रहे हैं, जीरो और हीरो की कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे आपको किस टाइप की रिस्क मैनेजमेंट बताऊँ, क्योंकि आप बेसिकली आपका जो माइंडसेट यहाँ पर यूज़ हो रहा है ना, आप या तो उस ट्रेड में जब आप आपने एनालिसिस अपनी प्रॉपर की, एक स्ट्रक्चर देखा, एक सही टाइमिंग देखी, सब कुछ देख लिया जो मैंने अब तक अभी तक आपको बताया। अब वहाँ पर आप एक ट्रेड डाल रहे हो, उतनी ही क्वांटिटी डाल रहे हो जितना आप प्लान करो कि फाइव थाउजेंड मेरा क्या हो जाए, जीरो हो जाए, या फाइव थाउजेंड मुझे यहाँ पे around fifteen to twenty thousand, twenty twenty thousand का मुझे प्रॉफिट दे दे। तो it means पहले ही आपने अगर माइंडसेट बिल्डअप किया है, your capital will be zero और your capital will turn into two x three x, ठीक है। तो वहाँ पर किसी भी टाइप का risk to reward ratio follow नहीं होता है। यहाँ पर सारा माइंडसेट का गेम है। आपको अगर ट्रेड लेने के बाद आपको दिख रहा है कि प्रीमियम स्पाइक नहीं आ रहा है, जंप नहीं आ रहा है, प्रीमियम मेल्ट होते जा रहा है, रेंज नहीं निकले, तो आपको वहाँ पर स्मार्ट चॉइस रहती है कि इससे अच्छा है जा पूरा ही जीरो हो जाए तो उसको अपना फिफ्टी परसेंट पे काट दो। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है प्रीमियम फिफ्टी परसेंट गिरने के बाद काफ़ी अच्छा बड़ा मूव देता है और वो आपकी साइकोलॉजी को डिस्टर्ब कर देगा। अगली बार से जब आप ट्रेड लोगे, जब आपको काटना होगा आप काटोगे नहीं, अब आप बैठे रहोगे। तो इससे अच्छा है जब आप जीरो हीरो प्लान करो, सिर्फ जीरो एंड हीरो वाले माइंडसेट पे ही वहाँ पर काम करना है, बट वहाँ पर अपनी प्रॉपर एनालिसिस यूज़ करनी, प्रॉपर सिस्टम यूज़ करना है, कैपिटल कितना यूज़ करना है वो मैंने बता दिया। और जीरो हीरो में किसी भी टाइप का कोई रिस्क मैनेजमेंट फॉलो नहीं होता है, क्योंकि नाम ही है जीरो या तो हीरो। ओके गाइस, अभी तक की वीडियो में आपको काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा। और अगर आप लोग और इन डिटेल सीखना चाहते हैं, आप मेरा स्टोर विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ पर पूरा स्टोर चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर काफ़ी सारे अपडेट्स आने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को ट्रेडिंग, स्कैल्पिंग और भी, अ, स्टॉक्स को सिलेक्शन प्रोसेस और भी काफ़ी सारी चीज़ें सीखनी है। तो इन डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिल जाएगा मेरी स्टोर का, आप जाके वहाँ पर विजिट कर सकते हैं। और आने वाली जो अपडेट्स हैं उसके, उसके लिए आप स्टे ट्यून्ड रहिए, क्योंकि उसमें जितना कंटेंट आपको मिलने वाला है वो आई थिंक सो कहीं और नहीं मिलने वाला, क्योंकि उसमें मैं सारी चीज़ें कवर किया हूँ from basics to advance, from option trading to swing trading. ठीक है, बाकी जिसको मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, टेलीग्राम चैनल भी अपना ज्वाइन कर सकते हैं। Free of cost Telegram channel है, जहाँ पर कोई भी क्वालिटी एडवाइजरी सर्विस प्रोवाइड नहीं की जाती। मेरे नाम पर कोई भी और टेलीग्राम अगर चल रहे हैं जो आपको कुछ ऑफर करते, सर्विस ऑफर करते, सारे फेक है, उनको रिपोर्ट कीजिए, उनको अवॉइड कीजिए। ठीक है, वहाँ पर फ्री पे आपको फ्री टेलीग्राम है, जो भी मेरी एनालिसिस स्टडी होती है मैं आपके साथ वहाँ पर शेयर कर देता हूँ और काफ़ी सारे लोग जुड़े भी हैं और उसका भरपूर फायदा भी उठा रहे हैं। बाकी भाई, आ, चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जीरो हीरो की जो अपन ने बात की थी, मैंने आपको पूरा वीडियो इन डिटेल समझा दी है। अभी आपका क्या विचार है, आपको क्या लगता है कि जीरो हीरो करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या वो सही है नहीं है, आप भी अपने कमेंट्स कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, मैं उनको रीड करूंगा और उन पर आने वाले टाइम में और भी वीडियोस बनाऊंगा। बाकी आई होप आपको आज का वीडियो समझ में आएगा। एट द एंड मैं कहूँगा कि, अ, Stock Market में ट्रेड वेड करना, पैसा वैसा लगाना आपका एक फाइनेंशियल रिस्क बन जाता है, तो please consult with your financial adviser before taking any financial decision. बाकी जीरो हीरो करना मैं, अ, बेसिकली रिकमेंड कभी नहीं करता हूँ, लेकिन लोगों की क्वेरीज होती है, क्वेश्चंस होते हैं, तो उसके बेसिस पे मुझे वीडियो बनाना पड़ा ताकि वो मिसगाइड ना हो जाए, गलत तरीके से अपना पैसा मार्केट में ना डुबा दे, इसलिए इंपॉर्टेंट वीडियो मुझे लाना जरूरी था। बाकी आई होप आप लोगों ने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा, सीखा होगा, और ऐसी सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल then बाबा, सी यू, जय हिंद।